Hello friends, welcome to life at AMU. इस वीडियो में हम बात करेंगे Aligarh Muslim university के टेस्ट सेंटर कहां कहां लगते हैं और किस कोर्स का कहां लगता है, कैसे लगता है। इस बार क्योंकि सेंटर की बहुत प्रॉब्लम आ रही है तो हम मैं बता देता हूं आपको सेंटर के लिए। पहले सबसे पहले सेंटर्स के रूल जान लेते हैं कि क्या-क्या होते हैं। सबसे पहले आप देख लीजिए, university को राइट है आपका चेंज या कैंसिल करने का कोई भी टेस्ट सेंटर। मतलब जैसे आपको टेस्ट सेंटर कोई हुआ है, आपने कोई दिल्ली चूज़ कर लिया तो university चेंज भी कर सकती है या उसे कैंसिल भी कर सकती है, ठीक है। तो आप ये बात ध्यान रखिएगा। लेकिन ऐसा होता नहीं, प्रेफरेंस मिल ही जाती है आसानी से और मोस्टली अलीगढ़ में ही भरते हैं। और आपका कोई भी आप अलॉट कर सकती है university आपको टेस्ट सेंटर आपकी प्रेफरेंस के बगैर। ऐसा भी हो सकता है आपने दिल्ली और अलीगढ़ भर दिया जैसे सेंटर, तो उस मैं बता रहा हूँ दिल्ली वगैरह है नहीं, अगर जो अवेलेबल हैं वो बात अलग है, मैं बताऊँगा अभी वीडियो में, तो वीडियो पूरी देखेगा। अगर मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, दिल्ली और अलीगढ़ ले लिया और आपका इसमें प्रेफरेंस नहीं थी, आप अलीगढ़ AMU की मर्ज़ी है कि अलीगढ़ दे दे या कुछ भी दे दे, प्रेफरेंस के ऊपर कोई डिपेंड नहीं करेंगे। university पे इतना राइट है, वैसे करती नहीं, मैं बस आपको बता रहा हूँ ये रूल्स हैं university के, तो university के पास इतनी अथॉरिटी है। और आपका कंप्लीट एड्रेस होना चाहिए उस वेरियस सिटी में, मतलब जो आएगा वो आपके टेस्ट एडमिशन टेस्ट का पता चल जाएगा कि पूरा कंप्लीट एड्रेस आ जाएगा, ठीक है। और आपका डिपार्टमेंटल जहाँ पे होता है सिलेक्शन, मतलब इसमें जैसे डिपार्टमेंटल टेस्ट होते हैं, आप जानते होंगे डिपार्टमेंटल टेस्ट का, अगर नहीं जानते तो मैं वीडियो बना दूंगा इस पर डिपार्टमेंटल टेस्ट पर। तो उसका डिपार्टमेंटल जो टेस्ट होते हैं उनका सेंटर सिर्फ अलीगढ़ में ही होता है, आप अलीगढ़ के अलावा कहीं सेंटर नहीं भर सकते, कोई ऑप्शन नहीं होता, क्योंकि डिपार्टमेंट में आके टेस्ट देना पड़ता है उनका। अब हम बात करेंगे कि कौन-कौन सी सिटी में आपके टेस्ट सेंटर लगते हैं AMU के, ठीक है, मतलब कहाँ कहाँ किस कोर्स के किस सिटी में लगते हैं। सबसे पहले बीटेक देखिए, बीटेक का आता है, बीटेक का आपका एक तो आएगा अलीगढ़, लखनऊ, पटना बिहार और श्रीनगर जम्मू कश्मीर, कोझिकोड केरला और कोलकाता वेस्ट बंगाल। यहाँ पर ये छः सेंटर हैं आपके बीटेक के। बीटेक के छः सेंटर होते हैं, यहाँ पर ही आपका सेंटर आपका ऑप्शन आएगा। फिर आता है डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग और सीनियर सेकेंडरी स्कूल, इसमें आपका कॉमर्स में कॉमर्स और साइंस दोनों आते हैं, कॉमर्स का भी साइंस का भी, और कॉमर्स वाला आर्ट्स ह्यूमैनिटीज़ एक ही होता है। तो डिप्लोमा इन सब के कहाँ कहाँ होते हैं, इनके हैं आर्ट्स सेंटर, सबसे ज़्यादा सेंटर इसी के होते हैं क्योंकि बच्चे ज़्यादा अप्लाई करते हैं इसमें। इसमें अलीगढ़ होता है, लखनऊ होता है, मेरठ होता है, कोलकाता होता है, पटना होता है, श्रीनगर, बरेली, किशनगंज, ठीक है, ये आपके आर्ट सेंटर हैं। फिर आपका B L L B, M B Ed, M B A, M B A के मतलब ये सब I B, M B A, I B F आ गए। तो इसके तीन सेंटर होते हैं सिर्फ आपके, अलीगढ़, कोझिकोड, कोलकाता, ठीक है।
आपके तीन सेंटर हो गए हैं, मतलब नॉर्थ ईस्ट और साउथ में हो गए हैं तीनों सेंटर। फिर आपका आता है B A, B S C, B com. इसके इन तीन कोर्स के लिए भी बहुत बच्चे ज़्यादा अप्लाई करते हैं, ज़्यादा ही होते हैं, तो इसके सात सेंटर दिए गए हैं। इसलिए आपका अलीगढ़ हो गया और लखनऊ हो गया, कोलकाता हो गया, कोझिकोड हो गया, श्रीनगर, पटना, खानापारा, ये मेघालय और एडजॉइनिंग गुवाहाटी में है, ठीक है। आपके बैचलर्स वगैरह के या बैचलर से पहले आ गए, और बाकी अब बचे कहाँ, मास्टर्स कोर्सेज और आगे फर्दर कोर्सेज, मतलब ऑल अदर कोर्सेज जो मैंने नाम नहीं लिए वो सारे कोर्सेज, वो उनका सेंटर सिर्फ अलीगढ़ में लगता है। अलीगढ़ ही आपको आना पड़ेगा उन सब के लिए, मास्टर्स वगैरह के लिए। तो आपका अलीगढ़ में हो गया इन सब का सेंटर। तो ज़रूर आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपको हेल्प मिली होगी बहुत ज़्यादा। तो वीडियो को इसलिए लाइक तो बनता है, लाइक ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक करे बगैर मत जाइएगा। और आपको अगर ऐसे ही इन्फॉर्मेशन चाहिए, हमेशा कंटिन्यू इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको, तो अपडेट्स वगैरह नोटिस सभी चाहिए, तो सब्सक्राइब करना ज़रूर बनता है। सब्सक्राइब करेंगे तो बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपको। आपकी जितनी भी अपडेट्स आती रहती हैं किसी भी university की, मैं आपको अपडेट देता रहता हूँ। ये life at AMU है, लेकिन सभी university की इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। और आप शेयर कर दीजिए सभी स्टूडेंट्स के साथ, सभी अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ, ताकि उन्हें भी पता चल जाए, कोई प्रॉब्लम ना आए कि कहाँ कहाँ सेंटर होता है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।